हलो दोस्तों सब्सक्राइब करिए धीरेद मोटिवेशन एन अमेजिंग फ्याइक्ट चैनल को और साथ में बेल आइकन को भी दबाएं और पाया जिन्स रेल्टेटर सभी परकार के यूज़कूल इंपरमेशन सबसे पहले क्या आप भी प्याज खाते हैं अगर नहीं खाते हैं तो आज के बाद जरूर खाएंगे। प्याज कारते वक्त आपके आखों से आशू तो जरूर आते होंगे लेकिन इसके खाने के फायदे भी बहुत सारे हैं चाहे कच्चा हो या पका हुआ प्याज दोनों ही फर्म्स में सहथ के लिए बढ़िया होता है लिखिन कच्चा प्याज खाने के ज्यादा फाइदे होते हैं सिर्फ कच्चा प्याज खाने से ही आप कौन-कौन से बीमारे से बच सकते हैं, वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ. इसलिए इस वीडियो को अन तक जरूर देखें, और अगर यह वीडियो आपके मतलब का है, तो नीचे दिये गए लाइक और सब्सक्राइब बटन भी जरूर दबाएं. तो चलिए सुरू करते हैं, डाइजेशन में मदद का, कच्चे प्याज डाइजेशन में काफी मदद करता है, कच्चे प्याज में फाइवर की मतला ज्यादा पाये जाती है, जिससे आपके पेट के अंदर का चिपका हुआ खाना भी पूरी तरह से डाइजेश्टर हो जात करती है, जिससे कब्ज दूर होता है, जो लोग सुभा सुभा एक बार में फ्रेश नहीं हो पाते हैं, उन्हें रात में खाने के साथ कच्चे प्याज के सेलेट भी खाना चाहिए, यह नुसका कब्ज को दूर करने में काफी लबदायक सावित होता है, बिलीडिंग की समस् आप हर दिन अच्छे से कच्चा प्याज खाए, जिससे ना तो आपको लू लगेगी और ना ही आपकी नक्सिर खुटेगी, यही नहीं अगर आपके दातों सो भी खुन निकलते हैं तो आप कच्चे प्याज को गरम करके अपने दातों के नीचे 3-4 मिर्ट तक दबा कर जाते हैं तो जान लीजे यह असान सा नुस्का, आपको कच्चे प्याज का रस निकलना होगा, इस रस को आप सहद में मिलाकर दिन में दो बार ले और लागातार एक हफ्टे तक ले, इससे नहीं आपके गले में खरास रहेगी और साथ ही सर्दी जुकाम से विच्छुर कर मिलेगा, कैंसर सेल्स को रोके, कच्चे प्याज में सलफर की मत्रा अधिक होती है, ये कैंसर सेल्स को बढ़ने नहीं देता है, कैंसर प्याज को प्याज खाने से उसके टीटिमेंट में बहुत मदद मिलती है, अगर आप सुरू से ही कच्चे प्याज खाते रहे हैं तो पे प्याज आपको एनेमिय से भी बचा सकता है। प्याज को कटने से आखो में आशु आने का कारण होता है इसमें पाया जाने वाला सल्फर जो नाक के जड़िये शरीर में इंटर करता है। सल्फर में तेल पाया जाता है जो एनेमिया से आपको शरी को बचाने में मरद करता है और अगर आपने नीने से पिडित हो गए है तो इसे ठी करने में भी सहाइक साबित होता है जब आप प्याज को खाने में पका कर खाते है तो यह सल्फर नस्ठ हो जाता है इसलिए सल्फर क की प्राप्ति के लिए इसे कच्चा जरूर खाना चाहिए कोलेस्ट्रोल कम करता है अगर आपका कोलेस्ट्रोल हमेशा ही बढ़ा हुआ रहता है और आप उसको कम करने में असमर्थ रहते हैं तो आपको जरूरत है कच्चे प्याज खाने की कच्चे प्याज में अमीनो एसीड और मिठाइल सलफाइट पाया जाता है यह सभी तत्व खराब कोलेस्ट्रोल को कम करते हैं और गुद कोलेस्ट्रोल को बढ़ाते हैं तो कच्चा प्याज खाने से आप कोलेस्ट्रोल बढ़ने की परिशानी से मिज़ाद पार सके लिए दिल के लिए है फाइदे मंद। कच्चा प्याज आपके दिल के लिए बहुत ही फाइदे मंद होते हैं। हाइब ब्लेप्रेशर को कंट्रोल करने में कच्चा प्याज बहुत ही मददगार सावित होता है। ये बंद खूनकी धूमनियों को खोलने में मदध करते हैं, जिसे आपको दिल की विमारी होने का खत्रा काफी कम हो जाता है। बहुत से लोग ये बात नहीं जानते है कि प्याज ना खाने बालों की तुल्ला में प्याज खाने बालों की सहरेद जदा अच्छी रहती है। इसलिए भी नहीं खापाते हैं क्योंकि उन्हें इसका टेस्ट नहीं पसंद होता है तो लोगों के लिए मैं एक बहुती असान सक्किभ बताऊंगा जिसे कि क्या होगा आपको बहुती स्वाट के साथ कच्छा प्याज खा सकते हो आप कच्छे प्याज के एक हिल्दी चट्नी बनाका भी खा सकते हैं जिसमें तियल और मसाले बहुती कम हो तो जैसे भी खाए कच्छे प्याज जरूर खाए तो कैसा लगा आपको हमारी आज की यह वीडियो हमें कमेंट्स में जरूर बताए अगर अगर आप भी आज तक हमेशा कच्छा प्याज खाते है तो किस तरह से रखाते हैं ये भी जरूर सेर कारें। वीडियो के अन्तिम तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद। नमस्कार। झाल